रीटा गरीबों वाले कपड़े पहनकर सिग्नल पर आने जाने वाले लोगों से भीख मांगना शुरू करती है।
लिपस्टिक के नाम पर 100 रुपए दे दो, काजल के नाम पे 50 रुपए दे दो।
रीटा एक बड़े घर की बहू होती है, लेकिन उसके ससुराल वाले काफी कंजूस होते हैं। वो हमेशा बात बात पर कंजूसी करते रहते हैं, जिससे रीटा काफी परेशान हो जाती है।
मॉम, ये साड़ी ऑर्डर कर दो ना मेरे लिए। क्या इतनी चीप साड़ी? केवल 500 की साड़ी है ये। हाँ तो हमारे घर की बहू इतने सस्ते कपड़े पहने मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो सासू माँ ये देखो 50,000 की साड़ी है, कितनी सुंदर है ना। अरे अभी अभी तो तूने इतनी सारी साड़ियाँ खरीदी थी, कहाँ चली गई सारी साड़ियाँ? अभी अभी 2 साल हो गए सासू माँ उन साड़ियों को। हाँ हाँ, चला चला उन साड़ियों को, पैसे पेड़ पर नहीं लगते कि तुझ पर उड़ाते रहे हमेशा। सुन, मैं बाहर जा रही हूँ, आऊँ तो कपड़े हाथ से धोकर सुखा देना, मशीन ना चलाना, बिजली का बिल बहुत आएगा।
फिर सास चली जाती है।
ये बुढ़िया कितनी कंजूस है, 500 रुपए तो निकलते नहीं, 50,000 के ख्वाब दिखाकर ताने देकर चली गई।
ऐसे ही शाम को।
अजी सुनो ना, मैंने ना एक डायमंड रिंग देखी है, मुझे दिला दो ना।
Diamond ring? अरे डार्लिंग, तुम्हें तो मैं डायमंड का नेकलेस दिला दूं, तुम रिंग की बात करती हो।
सच में?
हाँ सच।
तो प्रॉमिस करो ना, कल चलेंगे हम नेकलेस सेट लेने।
अरे पागल वागल हो गई हो क्या? प्रॉमिस कैसे कर दूं? वो कितना महंगा आता है पता है क्या तुम्हें?
तुम तो हो ही कंजूस, कुछ ना होगा तुमसे। हाँ, बस पैसे कमा कमा कर बैंक बैलेंस बनाओ। खाना पहनना तो तुम दोनों माँ बेटे को आता ही नहीं है।
यार डार्लिंग सोने दो ना, बहुत नींद आ रही है। फिर रीटा का पति बहाना बनाकर सो जाता है।
जैसी माँ वैसा बेटा, दोनों के दोनों कंजूस मक्खी चूस हैं।
फिर अगले दिन रीटा गरीबों वाले कपड़े पहनकर सिग्नल पर आने जाने वाले लोगों से भीख मांगना शुरू करती है।
लिपस्टिक के नाम पर 100 रुपए दे दो, काजल के नाम पे 50 रुपए दे दो, बुढ़ा मर गया, दाम गिर गया, पैसे लाओ लुटा कर जाओ, भिखारन को भीख दो, मुफ्त में दुआ पाओ, महज 50 रुपए में आशीर्वाद, 100 रुपए में आशीर्वाद की बरसात, 500 रुपए में लाइफ टाइम आशीर्वाद सब्सक्रिप्शन, सास मर जाए बहू सुखी हो जाए।
रीटा का भीख मांगने का स्टाइल और अतरंगी बातें सुनकर वहां आने जाने वाले लोग भी उससे खूब एंटरटेन होते हैं और बदले में उसे पैसे देके जाते हैं।
अरे वाह, आज तो मोटी कमाई हो गई, चलो अब शॉपिंग कर ली जाए।
फिर रीटा कपड़े बदलकर मॉल में जाती है और वहां से ढेर सारी शॉपिंग करके बाहर आती है।
आज तो मजा ही आ गया शॉपिंग करके। घर वालों से भीख मांगने से अच्छा है कि बाहर ही भीख मांग ली जाए, कम से कम बाहर वाले ताने तो नहीं मारते।
ऐसी अब रीटा रोज अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से लोगों को एंटरटेन करते हुए भीख मांगने लगती है। फिर मॉल से बन ठन के निकलती है। ऐसी एक दिन जब रीटा भीख मांग रही होती है तो उसकी पड़ोसन शिवानी उसे देखती है।
ये रीटा इतने करोड़पति परिवार की बहू होकर इतनी चिंदी चोर का काम करती है, अब इसकी सास को तो बताना ही पड़ेगा।
फिर शिवानी रीटा के ससुराल जाकर उसकी सास को उसकी सारी हरकतें बता देती है। वहीं अगले दिन रीटा की सास रीटा का पीछा करती है। तभी वो देखती है कि कैसे उसकी बहू सड़कों पर लाचारों की तरह भीख मांगती है और फिर उन्हीं पैसों से मॉल में जाकर ऐश करती है। फिर जब रीटा शाम को घर आती है तो।
क्यों री उल्टा डायन, शर्म नहीं आती रोड पर भिखारन बनकर भीख मांगते हुए? हमारे इज्जत की तो धज्जियां उड़ा दी हैं तूने। इतने करोड़पति खानदान की बहू को ऐसे भिखारन बनकर भीख मांगकर उन पैसों से शॉपिंग करना शोभा देता है क्या? अच्छा, और ये बात बोल कौन रहा है? आप सासू माँ? इतने बड़े खानदान की बहू हूँ मैं, और एक चॉकलेट लेने के लिए भी 100 बात सुनाई जाती है यहाँ पे। इतने पैसों का क्या करोगी जब ढंग का खा और पहन नहीं सकते। जरूरत का सामान लेने के लिए भी 100 बार सोचना पड़ता है। ऐसे कैसे चलेगा? कम से कम भीख मांगकर ही सही, लेकिन मेरी जरूरत तो पूरी हो रही है ना। मुझे माफ कर दे बेटी, हमने तुझे पाई पाई के लिए मोहताज कर दिया, जिस कारण तुझे भीख तक मांगनी पड़ी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अच्छा सासू माँ, फिर एक काम करो ना, मैंने ना मॉल में 1 करोड़ का नेकलेस देखा था, वो दिला दो ना। क्या? क्या हुआ? 1 करोड़ का नाम सुनकर ही स्वर्ग की टिकट कटा ली क्या सासू माँ? इतनी जल्दी नहीं मरूंगी, मैं भी थोड़ी बहुत एक्टिंग जानती हूँ। जा जल्दी से तैयार हो, फिर चलते हैं। कहाँ? भीख मांगने? शॉपिंग पर। <laughs>
अच्छी लगी कहानी तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिए और आने वाली कहानियों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली कहानियों के नोटिफिकेशन आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। हम मिलेंगे आप सभी से अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें। Bye bye, take care.